वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, तो HISTORY के एक और लेक्चर में आपका स्वागत है। अब से हम लोग स्पीड बढ़ाएंगे कॉज एग्ज़ाम डेट RO/ARO की आ गई है 11 फरवरी। तो अब हमने अपनी कमर कसनी पड़ेगी और तेज़ी से तैयारी को आगे बढ़ाना पड़ेगा। तो अब हम लोग 50-50 क्वेश्चन देखेंगे और मैं अब एक क्रैश कोर्स HISTORY के लिए एकदम फ्री होगा वो, आप देख सकते हो उसको। इंपॉर्टेंट इंडियन पॉलिटी के क्रैश कोर्स में जो जो इम्पोर्टेंट topic हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, वो सब मैं एक वीडियो लेके आने वाला हूँ। आपको बस उसको फॉलो करना है डेली। आपको उससे पॉलिटी से 10-15 क्वेश्चन मिलेंगे। इस चीज़ के लिए मैं पक्का आपको गारंटी दूंगा। एक से एक इंपॉर्टेंट topic मैं आपको लेके आऊँगा, उसको पढ़ाऊँगा, ठीक है। चलिए 901 कह रहे हैं, निम्नलिखित में से किन ब्रिटिश अधिकारियों ने लखनऊ में अपना जीवन खोया था? तो लखनऊ में अपना जीवन खोने वाले जनरल जॉन निकलसन नहीं, इन्होंने दिल्ली में अपना जीवन खोया। तो जनरल नील ये लखनऊ में मारे गए, मेजर जनरल हैवलॉक ये भी लखनऊ में मारे गए, और सर हेनरी लॉरेंस। तो 2 3 4 तीनों ही सही हैं, तो यानी ऑप्शन सी हो जाता है। 905 कह रहा है, भारतीय भाषा में अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के कारणों पर लिखने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में लिखा था सबसे पहले अपनी भारतीय भाषा में सैयद अहमद खान ने, ठीक है। किसने? सैयद अहमद खान ने। 906 कह रहा है, 1924 में संयुक्त प्रांत के किस शहर में संपूर्ण भारत में क्रांतिकारी की बैठक बुलाई गई? ये तो आपका वहाँ पे अब हम लोग पहुँच गए, जो आपका 1924 में जब भगत सिंह वाली वो बनती है ना आर्मी, वहाँ पे पहुँच गए। तो ये थोड़ा बीच में आ गया क्वेश्चन, चलो देख लेते हैं। कानपुर है ये, ठीक है, संयुक्त प्रांत की कानपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, अठारह सौ सत्तावन में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम ब्रिटिश सरकार से स्वतंत्रता प्राप्त करने में असफल रहा, और क्या? बिल्कुल भाई। कारण कह रहा है क्या ये है कि बहादुर शाह जफर के नेतृत्व को जन सहयोग नहीं मिला था और अधिकांश महत्वपूर्ण रियासतों के शासक उनका साथ देने में कतरा गए थे। जी हाँ, ये तो सही है, तो कारण भी सही है और कथन तो सही है, ये तो ऑप्शन ए हो जाएगा। 903 कह रहा है, अठारह सौ सत्तावन के संग्राम को प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का नाम किसने दिया था? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वी डी सावरकर ने दिया था। किसने दिया था? वी डी सावरकर, मतलब विनायक दामोदर सावरकर। 907 कह रहा है, किसने लिखा था इस निर्णय से इनकार करना कठिन है कि तथाकथित अठारह सौ सत्तावन का प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम ना तो प्रथम था, ना राष्ट्रीय था और ना ही स्वतंत्रता संग्राम था। तो ये कहा था आपके किसने? आर सी मजूमदार ने। आर सी मजूमदार, इंपॉर्टेंट ये भी है काफ़ी, तो याद रखिएगा।
908 कह रहा है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी एक अवधारणा सही है? तो भारतीय इतिहासकारों ने इसे भारतीय विद्रोह के रूप में वर्णित किया है। ब्रिटिश इतिहासकारों ने इसे स्वाधीनता का संग्राम कहा है। इसने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की शासन प्रणाली को मृत प्राय बना दिया। हाँ, ये सही है, क्योंकि यहाँ से कंपनी रूल खत्म हो जाता है और क्राउन रूल आ जाता है, तो ऑप्शन सी सही है पूरी तरह से। 904 कह रहा है भारतीय स्वाधीनता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार मतलब ऑफिशियल हिस्टोरियन कौन था इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल का? तो एस एन सेन। कौन थे? एस एन सेन। 904 का डी हो जाएगा। 909 कह रहा है साम्राज्ञी विक्टोरिया ने अट्ठारह की घोषणा में भारतीयों को बहुत सी चीज़ें दिए जाने का आश्वासन दिया था। निम्न आश्वासनों में से कौन सा ब्रिटिश शासन ने पूरा किया? ऑप्शन, रियासतों को हड़पने की नीति समाप्त कर दी जाएगी। हाँ, ये तो बिल्कुल ही सही है कि अब जो चल रहा था ना अवध कब्जा लो, आपका झांसी ले लो, सतारा ले लो, ये सब बंद, अब कब्जा नहीं होगा, अब जितना है हमारे पास उसी पे राज करेंगे। तो ऑप्शन ए बिल्कुल ठीक है। 910 कह रहा है नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन थे? तो नील कृषक की दुर्दशा पर जो किताब लिखी थी वो लिखी थी दीनबंधु मित्र ने, जो नील विद्रोह चला था अठारह सौ उनसठ में, है ना। ना चाहते हुए भी ज़बरदस्ती नील उगवाई जाती थी अनचाहे पैसों पर, अनचाहे दाम पर। 911 कह रहा है नील दर्पण नाटक का लेखक, तो फिर रिपीट है दीनबंधु मित्र हो जाएगा। 916 कह रहा है कूका आंदोलन की नींव कहाँ पड़ी? तो कूका आंदोलन की नींव पड़ी पंजाब में। कहाँ पड़ी? पंजाब में गुरु राम सिंह ने डाली थी, ठीक है। पागलपंथी विद्रोह वस्तुतः एक विद्रोह था, तो पागलपंथी विद्रोह बंगाल में गारोज ने चलाया था। किसने चलाया था? गारोज का। तो ऑप्शन बी हो जाता है। 918 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन है फराजी विद्रोह का नेता? तो फराजी विद्रोह का नेता था दादू मियाँ। कौन था? दादू मियाँ। 912 कह रहा है आनंद मठ उपन्यास की कथा वस्तु आधारित है। तो देखो आनंद मठ बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था, जो वंदे मातरम, वो सन्यासी रिवॉल्ट पे बेस था। किस पे बेस था? सन्यासी रिवॉल्ट पे, ठीक है, तो याद रखिएगा इसको। निम्नलिखित में से किसने अपनी कृतियों द्वारा सन्यासी विद्रोह को ख्याति प्रदान की थी? तो सन्यासी विद्रोह को ख्याति प्रदान की आनंद मठ के द्वारा बंकिम चंद्र चटर्जी ने। किसने? बंकिम चंद्र चटर्जी, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाता है। 918 भी देखा, फराजी विद्रोह का नेता दादू मियाँ था। 919 वेलू थम्पी ने अंग्रेजों के विरुद्ध आंदोलन का नेतृत्व कहाँ से किया था? तो वेलू थम्पी नाम से ही पता चल रहा है केरला का था। कहाँ का था? केरला का, ठीक है।
920 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा स्थान गडकरी विद्रोह का केंद्र था? तो देखो गडकरी जो कास्ट है ये महाराष्ट्र की है, मराठन थे ये लोग, है ना। तो ये गडकरी जो थे ये हेरिडेटरी सर्वेंट मतलब आनुवांशिक दास थे मराठाओं के, मतलब एक तरह से उन्हीं की सेवा में लगे रहते थे। तो ये कोल्हापुर के थे। कहाँ के थे? कोल्हापुर के। 914 कह रहा है बंकिम चंद्र चटर्जी के प्रसिद्ध उपन्यास आनंद मठ का कथानक आधारित है। तो ये किस पे आधारित है? सन्यासी विद्रोह पर आधारित है, अभी करा हमने। 915 कह रहा है 19वीं शताब्दी के दौरान होने वाले वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र क्या था? तो जो वहाबी आंदोलन था उसका मुख्य केंद्र पटना था। क्या था? पटना। 920 अभी करा गडकरी विद्रोह कोल्हापुर। 921 बघेरा विद्रोह कहाँ हुआ था? तो बघेरा विद्रोह बड़ौदा में हुआ। कहाँ हुआ? बड़ौदा। तो डायरेक्ट वन लाइनर है, इसको रटना ही पड़ेगा आपको, ठीक है। एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब आते हैं। 922 कह रहा है छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह कब हुआ था? तो छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह 1820 में, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी घटना महाराष्ट्र में घटित हुई? तो भील विद्रोह, हाँ ठीक है, भील विद्रोह ही महाराष्ट्र में हुआ 1818 से 1821। अब पूछ ले कोल कब हुआ, कहाँ हुआ? तो कोल विद्रोह 1831-32 में, हजारीबाग, रांची, मतलब झारखंड छत्तीसगढ़ एरिया में। रंपा विद्रोह ये 1922 में हुआ मद्रास में। संथल अभी करा बंगाल में हुआ था, बिहार के कुछ पार्ट में 1855 में। 924 मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? तो बिरसा मुंडा। मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? बिरसा मुंडा। और कब हुआ मुंडा विद्रोह? तो अठारह सौ पंचानवे में। 928 कह रहा है मैचिंग करो, तो बैरकपुर विद्रोह, बैरकपुर विद्रोह हुआ 1824 में, नवंबर 1824। फिर पूछ रहा है आपका बहरामपुर विद्रोह, ये फरवरी अठारह सौ सत्तावन। संथल विद्रोह ये आपका अठारह सौ पचपन छप्पन। वेल्लोर विद्रोह ये जुलाई 1806, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, इनको याद रखिए, ये आते हैं मेंस हो, RO/ARO का या प्रीलिम्स, इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं, थोड़े फैक्चुअल बेस्ड। 924 अभी करा हम लोगों ने, मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? तो मुंडा विद्रोह का नेता बिरसा मुंडा था। 925 कह रहा है हौज विद्रोह कब हुआ? तो हौज विद्रोह हुआ 1820 से 1821 में, ठीक है। 926 1921 का मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? तो 1921 का मोपला विद्रोह केरल में हुआ, मालाबार। कहाँ हुआ? केरल, मालाबार।
नौ सौ उनतीस कह रहा है इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? मुंडा, बिरसा मुंडा थे, ठीक है। संथल, कान्हू, ये भी सही है। अहोम रिवॉल्ट जो था वो गोमधर कुंवर देख रहे थे, ये भी सही है। नायक, ताना भगत, ये गलत है, क्योंकि ताना भगत जो थे ये आपके ताना भगत रिवॉल्ट चल रहा था, एक ट्राइबल कम्युनिटी थी, जनजाति थी झारखंड में, वो देखते थे, ठीक है, तो ये गलत है। 930 19वीं सदी के कृषक विद्रोह को उनसे संबंधित क्षेत्रों के साथ सुमेलित कीजिए, तो ठीक है। कुकी विद्रोह कहाँ हुआ? तो कुकी विद्रोह अभी भी आप सुन रहे होगे, कुकी कम्युनिटी मणिपुर में, तो इम्पॉर्टेंट हो सकता है ये आ जाए क्योंकि न्यूज़ में है। कुकी मणिपुर और त्रिपुरा। कूका पंजाब में है, है नहीं तेरा कोका, कोका ऐसे याद कर लो। पबना बंगाल में है। बिरसा मुंडा बिहार, आज के समय झारखंड, ठीक है, अगर झारखंड भी आ जाए तो भी सही है, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। 932 कह रहा है एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक कौन थे? तो एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल सत्रह सौ चौरासी में मद्रास में बनी, विलियम जॉन्स ने बनाई, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। 933 निम्नलिखित में से किसे पेरिस की रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता प्रदान की गई? तो पेरिस की रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता माइकल मधुसूदन दत्ता, माइकल मधुसूदन दत्ता को प्रदान की गई। 938 लॉर्ड मैकाले किससे संबंधित हैं? तो लॉर्ड मैकाले सबको पता होगा भाई, अंग्रेजी शिक्षा का विस्तार इन्होंने ही करा यहाँ पे, तो अंग्रेजी शिक्षा से। नौ सौ उनतालीस भारत के शैक्षणिक नेतृत्व में फिल्ट्रेशन थ्योरी के प्रतिपादक कौन थे? तो जो फिल्ट्रेशन थ्योरी थी ये भी लॉर्ड मैकॉले ही लाया था, ठीक है, तो ऑप्शन बी हो जाता है। 940 कह रहा है किसके शासनकाल में भारत में अंग्रेजी शिक्षा आरंभ की गई थी? तो लाया तो मैकॉले, ठीक है, शासनकाल अगर बात करें तो लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक है, लॉर्ड विलियम बेंटिक हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। 934 कह रहे हैं निम्नलिखित में से किसने कालिदास की प्रसिद्ध रचना शकुंतला का पहली बार अंग्रेजी में अनुवाद किया था? तो कालिदास की रचना का पहली बार अनुवाद किया अंग्रेजी में सर विलियम जॉन्स ने। किसने? विलियम जॉन्स ने। छीछा लेदर मचा दी सब। 935 ब्रिटिश सरकार के किस अधिनियम ने सबसे पहली बार शिक्षा के लिए एक लाख रुपए दिए थे? तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पॉलिटी में भी आता है और आपका HISTORY में भी आता है। तो 1813 के चार्टर में एक लाख रुपए दिए थे, ठीक है। 940 किसके शासनकाल में भारत में अंग्रेजी शिक्षा आरंभ की गई? तो ये तो अभी करा लॉर्ड विलियम बेंटिक।
डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी 1880 में लोकमान्य तिलक यानी बाल गंगाधर तिलक ने की थी। निम्नलिखित में सर्वप्रथम किसकी स्थापना हुई? हिंदू कॉलेज कोलकाता। हाँ ये तो भाई सबसे पहले, ये ध्यान रखना, सबसे पहले हिंदू कॉलेज जो कोलकाता का है 1817 में बना था राजा राम मोहन रॉय की वजह से बना। साथ दिया डेविड हैरे और अलेक्जेंडर डफ ने 1817 में, ठीक है। 936 कह रहा है हंटर कमीशन की रिपोर्ट में विकास पर विशेष जोर दिया गया, किसकी विकास पर? तो हंटर कमीशन में प्राइमरी एजुकेशन मतलब प्राथमिक शिक्षा को, और हंटर कमीशन आया अठारह में, लॉर्ड रिपन लाया था इसको, ठीक है, किसके शासन में? लॉर्ड रिपन, ठीक है। सैडलर आयोग ये भी शिक्षा से संबंधित था, 1917 में आया था। सैडलर आयोग कब आया था? 1917 में शिक्षा के लिए। 942 अभी कर चुके। 943 निम्नलिखित में से किसने भारतीय विश्वविद्यालयों में धार्मिक शिक्षा के लिए प्रबल रूप से वकालत की थी? तो मदन मोहन मालवीय भैया इन्होंने करा था। किसके लिए? धार्मिक शिक्षा के लिए। नौ सौ चौवालीस कह रहा है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास निम्न में से किसने किया था? तो शिलान्यास किया था लॉर्ड हार्डिंग ने। किसने किया था? लॉर्ड हार्डिंग ने। और ये बना था कब? 4 फरवरी 1916। फरवरी नहीं भी याद रखो, 1916, ठीक है। और कर बनाया किसने था? किसने बनाया था? मदन मोहन वाली, मदन मोहन मालवीय ने, ठीक है। तो याद रखिएगा दोनों नाम। और ये पहली केंद्रीय यूनिवर्सिटी भी थी। 945 में पूछ रहा है निम्नलिखित में से किसे सर्वप्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय घोषित किया गया? तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी को, ठीक है, मदन मोहन मालवीय 1916। 950 कह रहा है किस गवर्नर जनरल के समय भारतीय भाषा परिषद अधिनियम समाप्त किया गया? तो देखो भारतीय भाषा परिषद अधिनियम इसको लाया था कौन? लॉर्ड लिटन 1878 में, जिसको अठारह में रिपन ने पूरी तरह से क्या कर दिया था? खत्म कर दिया था, ठीक है, याद रखिएगा इसको। नौ सौ इक्यावन पूछ रहा है गिजाली नामक एक महत्वपूर्ण लेखक किसके शासनकाल में था? तो गिजाली लेखक ये जो था अकबर के शासनकाल में था। किसके शासनकाल में? अकबर, 1556 से 1605। 946 भारत का पहला समाचार पत्र बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन था? बंगाल गैजेट। कौन सा था? बंगाल गैजेट 1780 में आया था। किसने बनाया इसको? James Augustus Hicky. James Augustus Hicky, ठीक है। नौ सौ सैंतालीस भारत में प्रकाशित पहला समाचार पत्र कौन सा था? तो फिर से बंगाल गैजेट 1780, जेम्स ऑगस्टस हाइके। नौ सौ बावन फारसी साप्ताहिक मिरातुल अखबार को प्रकाशित कौन करता था? तो मिरातुल अखबार राजा राम मोहन राय। कौन करता था? राजा राम मोहन राय। नौ सौ तिरपन, हिंदी का पहला समाचार पत्र उद्दत मार्तंड। हिंदी का पहला समाचार पत्र उद्दत मार्तंड कब प्रकाशित हुआ? मतलब कहाँ से प्रकाशित हुआ? तो कोलकाता से। कहाँ से? कोलकाता से। तो दोस्तों ये थे पचास पचपन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब हम लोग पचास पचास करके करेंगे इसको जल्दी से ख़त्म। तो अच्छे से इसको रिवीजन करते रहिए। एवरेज व्यू मैं देखता हूँ दो चार पाँच सात मिनट होता है। कंपटीशन देख रहे हो भाई, इसलिए डरो मत। हर आदमी बस फॉर्म तो भरे गए हैं ग्यारह लाख दस लाख उनहत्तर हज़ार, पढ़ने वाला उसमें जो डेडिकेटेड तैयारी कर रहा है ना वो चालीस पचास हज़ार ही है, है ना। तो उससे घबराओ मत, क्योंकि इनमें से जो मैं वीडियोस बना रहा हूँ, ठीक है, अब इसको मैं देखता हूँ कि एवरेज व्यू इसमें मतलब बहुत कम ही लोग होंगे जो पूरा देखते होंगे अच्छे से, रिलीजियसली उसको फॉलो करते होंगे, तो कोई दिक्कत नहीं, आराम से पढ़ो। जिसको सिलेक्शन चाहिए वो आराम से करेगा तैयारी। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।